हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल मुप्त ग्यान गुरू हमारे भारत में करोना का दूसरा लहर शुरू हो गया है और ये पिछली साल से भी ज्यादा खतरनाक सावित हो रहा है कोरोना जो पिछली साल हमारे सरी में साथ दिन में अपना काम शुरू करता था तो हमें बचने का भी चांस कुछ ज़्याधा था। दोस्तों दवायू की इतनी ज़्यादा खपत हो गया है कि हमीं समय पर दवाय नहीं मिलाई। तो दोस्तों, ऐसे में काम आती है हमारी घरेलू नुशके। धादी नाने अपने जबाने में घरेली चीजों से ही बहुत सी बिमारियों का इलाज कर लेती थी तो दोस्तो उसी में से एक नुस्का है नीबू पानी आज हम आपको बताएंगे कि नीबू पानी से कौन कौन सी बिमारिया ठीक होती है और इसका इस्तिमाल कब करना है तो बने रहे हमारे वीडियो में अंत तक दोस्तो अगर दिन की शुरुवात सेहत मन हो तो जाहिर सी बात है कि पूरा दिन तरो ताजा रहता है दोस्तो सुबा उठकर गुमुने पानी में निवू के रसकी कुछ बुंदे मिला कर पीना बहुत है जादे फायदे मन्द है आम तरपर हम सभी अपने दिन की शुरुवात कोफी या चाय के साथ करते हैं गर्म पानी में निवू मिला कर पीने के ये फायदे आपको चाय और कोफी की दूरी बनाने पर मजबूर कर देंगे तो आये जानते हैं कि इसके क्या-क्या फायदे हैं युमनिटी सिस्टम को बूस्ट करने के लिए निवू में उच मांत्रा में विटामिन-C पाया जाता है जो समाने रोगों से लड़ने के लिए फायदे मन और कारवर उपाय है विटामिन C हमारे सरीर में रोग प्रतिरोधक तंत्रों को शक्रिये बनाने में मदद करता है अगर आपको अपना युम्नेटी पावर बढ़ाना है तो रोज सुबह गर्म पानी में नीबू का सेवन जरूर करे अगर आपको कबज या गैस की समस्या दूर करना है तो गर्म पानी में नीबू नीचोड कर पीने से आपको मदद मिलेगा तो अगर सोच जाने से पहले अगर आप इसका इस्तमाल करते हैं तो यह आपकी गैस या पेट से जूड़ी तमाम बिमारियों को दूर कर देगा दोस्तो कई बार ऐसा होता है कि हम दिन भर कुछ न कुछ पोष्टिक आहार तो लेते हैं उसका फायदा हम पूरी तरह से नहीं उठा पाते पर दिन की सुरुवात नीबू पानी के साथ करने पर सरीर की पाचन किरिया ठीक हो जाती है दोस्तो नीबू पानी में पैक्टिन पाया जाता है जो वजल को घटाने में मददगार होता है इसके विप्रित सुबा उठकर चाय या कोफी पीने से सरीर में कोलेश्ट्राट की मात्रा तो बढ़ती ही है साथ ही सुबर लेवर पर भी असर पढ़ता है दोस्तो नीबू पानी के नियमित सेवन करने से त्वच्चा पर भी निखाराता है इसके इस्तमाल से जहां एक और त्वच्चा को जरूरी नमी मिलती है वही इसमें मौजूद विटामिन C त्वच्चा से जुड़ी कई समस्याव को अंदरोनी रूप से दूर करने में भी दूरगंद भी धीरे धीरे दूर हो जाती है तो दोस्तो आप सुबा उठकर गर्म निवू पानी का सेवन करें और अपनी तमाम बिमारियों को से छुटकारा पाएं आप हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपने कौन-कौन सी बिमारियों को दूर किया है तो दोस्तो मिलत अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही महत्पूर्ट जानकारियों के साथ तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार दूर।